कि मेरे नाम है गुर्दीव सिंग और वेलकम करता हूं आपको मेरे योट्यूब चैनल नेवर डाई पर्ड के अदर तो इस वीडियो के अंदर मेरे पास मैं आपको पताऊँ का दो एक पास ए जो बोक्स के अंदर बैटी हुई है तो पर बाला उसका वह मेल है और यलूकलर का मेल और ग्रीन कलर की उसकी मेल है तो प्रैंट्स ये बज्जीस को मैं पिछले साल के नवंबर मंत में लेके आया था तब ये दो मीने के ते लगपन नौ मीने होगे हैं इनको लेके आयो हुए अभी तो नौ मीने के बाद आठ मीने के बाद इन्होंने ब्रीडिंग करना शुर सब्ड़ नियुक अब शेमेंग करनाव हँए तो अभी जुलाई मन्थ है और जुलाई मन्थ के अंदर जुलाई का महीना चल रहा है लेकिन जुलाई महीने के अंदर問 में अन्दे लिख इ। यो गलर की फीमेला उसने अंडे दे लिखे थे लेक लेकल गु को इसने पेला उसने साथ अंडे देगी हो गएते हैं लेकिन आज चाह करते हैं तकरिपन क्या है उसके बोक्स के अंदर लेकिन मेरे जो बोक्स है बहुत ही उचाही के उपर है पोंचना नाम हूं कि अरे वाँ एक बच्चा दिया हुआ है और एक दो तीन चार पंड वाँ छे अंडे बड़ यह देखिए आप देख सकते हैं कि जो ब्लू कलर की फीमेल है उसने एक बच्चा आज निकाल दिया है लेकिन आभी लगता सुबा ही निकाला होगा एक बच्चा और छे अंडे हैं तो जुलाई मंत में यह मेरे जो केज मैंने छोटा सा बना रहा लेकिन ज्यादा कुछ बच्ची डाले हुए है और मेरे केज की पैनली ब्रीडिंग है और फस्ट बच्चा निकला है जुारणे अभी बाकी यां सात अंडे दिये थे पहला अंडवा इसी महिने की 11 तरी को पहला अंडवा दिया था और आज तकरीबन तराँ दिन के बाद सतारा से दिन के बाद इन्होंने बच्चे निकालने शुरू कर दिये हैं जो जो पहली ब्रीडिंग है और गर्मी का सीजन गर्मी बहुता इधर मैं अभी मकाव कंट्री के अंदर हूँ होंकों के पास मकाव कंट्री पड़ता है तो मैं अभी वहां पे हूँ जहां पर रखे हुए हैं कुछ थोड़े पूते एक फिश्र गया और दो पेर हो बजजी स्टी है और मैंने जहां पर फैल लगाया हुए है लेकिन मैंने इनको बार बालकोनी में रखा हुआ है लेकिन सारे लोगों पर एसी योन किया है तो गर्मी बहुत ज्यादा है इसलिए मैंने जहां पर यह बड़े वाला पंक्ख है उनको लगाया हुआ है और चोटा बच्चा है अभी तो उसके लिए उसको करमी ज्यादा नहीं चाहिए करें है अभी इन कुद्या कि निकले का कि तने अंडे मैंसे बच्चा निकलें हमें और निकलेंगे नहीं अभी तो फिलाल एक भच्चा और आज ही जै पहला बच्चा निकाला और फेस्ट ब्रीडी मेरे पास जहां पर यह कि यह ति वैंकी टी कल की इसकी प्रसेशिंग क्या होती है उमीद्या कल को भी एक अधा बच्चा निकलाएगा चोलो